हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और ये है मेरा पहला vlog. उम्मीद करती हूँ कि आप सभी मेरे Vlog को बहुत सारा प्यार देंगे, सपोर्ट करेंगे। और आज का Vlog मेरा फर्स्ट Vlog है और सुबह का काम कंप्लीट करके मैं बच्चों को रेडी करने के लिए लगी हूँ। बाय the way, आप लोगों को ईद मुबारक। और मेरी ये वीडियो आप लोग ईद के दिन ही देख रहे होंगे। और ये बच्चों को मैं ईद पार्टी के लिए School ke liye रेडी कर रही हूँ अपने दोनों बच्चों को। ये मेरी दोनों लड़कियाँ हैं और इनका नाम है रिद्धि सिद्धि। और दोनों को तैयार करने में लगी हुई हूँ। दोनों मेकअप के लिए तैयार होने के लिए काफ़ी एक्साइटमेंट रहती हैं। एनी टाइम कभी भी तैयार कर दो मेरे बच्चों को, मेरे बच्चे हमेशा तैयार रहेंगे तैयार होने के लिए। और ज्वेलरी सिलेक्ट कर रही है, देखिए कैसे किस तरीके से कि मैं क्या पहनना है, और ख़ुद गले में पहन के बैठी है। वैसे ये पार्टी वेयर ड्रेस था, लेकिन इसे काफ़ी चमक धमक ऐसे मेकअप बच, मेरे बच्चों को काफ़ी पसंद है। और मैं मेकअप ज़्यादा बच्चों को करना पसंद नहीं करती हूँ, और बस नॉर्मली थोड़ा सा पाउडर लगाया है उन्हें और लिपस्टिक और थोड़ा बहुत बस लाइनर और हेयर स्टाइल, बस इतना ही करने वाली हूँ, कुछ लगाने वाली नहीं हूँ। लेकिन इनका कुछ, इनको लेट हो रहा है काफ़ी, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है देखिए। और इनका ट्वेल्व थर्टी को होता है School जाने का, और घर का सारा काम कंप्लीट कर लिया है, न ब्रेकफास्ट लंच दोनों कंप्लीट कर दिया है। इनका बैग वगैरह भी रेडी कर दिया है School जाने के लिए। बस इन्हीं दोनों को रेडी करना है मुझे। दोनों को रेडी करना ना मतलब टफ काम है मेरे लिए। दोनों को School जाने के लिए इतना लेट होता है, ट्यूशन मतलब अपने काम का कोई टाइम टेबल का कुछ नहीं है मेरे बच्चों को। और काफ़ी बच्चे सब ऐसे ही होते हैं, बहुत परेशान हो जाते हैं दोनों संभालने में। और दोनों को रेडी कर रही हूँ, देखो एक को रेडी कर रही हूँ, दूसरे को पसंद नहीं आएगा, दूसरे को करूँगी इसे नहीं पसंद आएगा। और यही चल रहा है बस। मम्मियों को बच्चों से फुर्सत नहीं मिलती है, बच्चे रहते हैं तभी काम होता है, बच्चों के बिना घर सूना भी रहता है। उसको मैंने तैयार कर दिया, उसके हेयर स्टाइल कर दूँगी। और तैयार हो गए हैं, काफ़ी लेट हो रहा है। यहाँ से उसके पापा भी चिल्ला रहे हैं कि जल्दी करो, लेट हो रहा है। और दोनों को रेडी कर, ऑलमोस्ट दोनों हो ही चुके हैं, बस थोड़ा सा हेयर स्टाइल बाकी है।
दोनों को तैयार कर दिया और तैयार करने के बाद दोनों को रेडी करने के बाद मैंने फ़ोटो नहीं निकाली क्योंकि काफ़ी लेट हो रहा था, उसके पापा भी चिल्ला रहे थे। और उन दोनों को छोड़ के आने के बाद उसके पापा ने बोला कि चलो हम लोग कहीं जाके आते हैं और उन्होंने बताया नहीं और मैं भी रेडी होने के लिए लग गई। उन दोनों को भेजने के बाद में ये मैं रेडी हो चुकी हूँ और उसके पापा ने बताया नहीं कहाँ जाना है। और बारिश का बहुत हो रही थी, बारिश हाँ बहुत हो रही थी। मैंने बोला नहीं जाना है, लेकिन उसके पापा ने बोला नहीं चलो कहीं जाके आते। उन्हें बस कहीं पे भी मन कर देता है कहाँ जाने का, बस वो तैयार हो जाते हैं। तो बस हम दोनों ही तैयार हो गए हैं, ये मेरे हस्बैंड हैं और चल पड़ी हूँ लेकिन पता नहीं कहाँ जाना है। और बारिश देख रहे हैं आप, बहुत बारिश हो रही है। जब मैं रास्ते पे गई तो मुझे पता चला कि ये मुझे शॉपिंग कराने ले आए हैं। मैं काफ़ी दिनों से उनको बोल रही थी कि मुझे गाउन, वन पीस जैसा गाउन चाहिए, तो वही दिलाने के लिए मेरे हस्बैंड मुझे मॉल लेके आए थे। लेकिन मुझे जिस तरीके का गाउन चाहिए था वन पीस जैसा, लेकिन उस तरीके का मुझे नहीं मिला। मैं ऑनलाइन भी काफ़ी दिनों से ढूंढ रही हूँ, मुझे नहीं मिला। यहाँ पे भी मुझे जैसा मुझे चाहिए था वैसा नहीं था। कलेक्शन काफ़ी अच्छे अच्छे थे यहाँ पे, लेकिन जिस तरीके से मुझे चाहिए था वैसा नहीं मिला। बस तो देख के आ गए, मुझे जमा नहीं, मैंने लिया नहीं। और मेरी आदत ऐसी है, जब मुझे जमेगा नहीं तो मैं ज़बरदस्ती ले नहीं सकती। इसके पापा के भी, इनके पापा को दो तीन काफ़ी पसंद आए थे, लेकिन मुझे नहीं आया पसंद, तो मैंने नहीं लिया। बस वहाँ से हमने बस निकले, मॉल से रिटर्न हुए और मॉल से रिटर्न होने के बाद में मॉल घूमे और घूमने के बाद में, सॉरी मेरा आवाज़ ठीक नहीं है, और मॉल घूमने के बाद में बस वहाँ से निकले और निकलने के बाद में हमने रबड़ी खाई। रबड़ी खाने के बाद बारिश का मज़ा लिया और बारिश के मौसम का मज़ा लिया, लॉन्ग ड्राइव पे गए, फिर बच्चों को शाम को लेते हुए स्कूल से फिर घर आए। और आज की वीडियो मैंने यहीं तक बनाई थी, काफ़ी लंबी वीडियो नहीं बनाई है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया और मिलती हूँ आप लोगों के साथ में न्यू वीडियो के साथ में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों।